नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली उत्तर प्रदेश के Mathura Police ने narcotic drugs and psychotropic substances act court के सामने एक स्ट्रेंज रिपोर्ट सबमिट किया। तो इस रिपोर्ट में यह दावा किया गया कि चूहों ने 500 किलोग्राम से ज्यादा मैरुआना खा लिया। मैरुआना माने ड्रग्स। देखिए, आपने सुना होगा पुलिस जो है अलग-अलग ऑपरेशंस के थ्रू ड्रग्स सीज करते हैं। अब इन ड्रग्स के साथ क्या किया जाता है यह मैं आपको आगे बताऊंगा, पर कुछ कार्रवाई करने से पहले पुलिस इन ड्रग्स को पुलिस स्टेशन में ही स्टोर करते हैं। तो इसी तरह कुछ ऑपरेशन से 500 किलोग्राम से ज्यादा मैरुआना पुलिस ने सीज किया था, उसे स्टोर रूम में रखा था। हमारे देश में ड्रग्स से रिलेटेड जितने केसेस है ये narcotic drugs and psychotropic substances act 1985 के अंडर आता है। इसके लिए एक स्पेशल कोर्ट भी सेटअप किया हुआ है जिसे एनडीपीएस एक्ट कोर्ट कहते हैं। तो इस पर्टिकुलर केस के रिगार्डिंग एनडीपीएस एक्ट कोर्ट के सामने हियरिंग हुआ था। तो जज ने पुलिस से पूछा, आपने जो 500 किलो से ज्यादा मैरुआना सीज किया है ये अभी कहाँ है? तो पुलिस ने बोला हमने ये पुलिस स्टेशन में ही स्टोर किया था, पर अभी ये नहीं है। 500 किलो से ज्यादा मैरुआना को चूहों ने खा लिया करके। एग्जैक्टली 581 किलोस ऑफ ड्रग्स है जिसका कॉस्ट करीब 60 लाख तक आएगा। अब ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, जज इतना कन्विंस्ड नहीं है। उन्होंने एसएसपी मथुरा को बोला है इसके लिए प्रूफ पेश करने। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों, पुलिस इस तरह जो ड्रग्स सीज करते हैं ना, उसके साथ क्या करते हैं। जैसे मैंने आपको पहले बोला, narcotic drugs and psychotropic substances act 1985, जिसे एनडीपीएस एक्ट भी बोलते हैं, इसका सेक्शन 52 ए सारे प्रोब एजेंसीज को ये अलाउ करता है to destroy seized substances after collecting required samples. तो बेसिकली रिक्वायर्ड सैंपल्स कलेक्ट करने के बाद जितने ड्रग्स को सीज किया जाता है उसे डिस्ट्रॉय करना है। Officials concern must make a detailed inventory of the substance to be destroyed. ऐसा नहीं सीधा सीधा डिस्ट्रॉय कर लिया, सबसे पहले एक डिटेल्ड इन्वेंट्री बनाना पड़ेगा। इन्वेंट्री माने कितना ड्रग सीज किया है, कौन कौन से टाइप ऑफ ड्रग सीज किया है, ये सारे। तो ये सीज्ड ड्रग्स को डिस्ट्रॉय करने से पहले ये 5 मेंबर कमेटी कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है, जिसमें मेंबर्स कौन कौन है देखिए, one is area SSP, second is director और सुपरिंटेंडेंट और the representative of the area NCB. NCB माने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो। या तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के डायरेक्टर या सुपरिंटेंडेंट आते हैं या फिर उनका एक रिप्रेजेंटेटिव, फिर एक local magistrate and two others linked to law enforcement and legal fraternity. तो बेसिकली लॉ एनफोर्समेंट से रिलेटेड, लीगल फ्रेटर्निटी से रिलेटेड दो और रिप्रेजेंटेटिव्स भी होना चाहिए। तो इस तरह एक 5 मेंबर कमेटी सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूट करना है। इसके बाद पूरे ड्रग्स को जला दिया जाता है। ऐसे जलाना है वो सब्सटेंस का कोई भी ट्रेस बाकी नहीं रखना चाहिए।
So which agency is authorised to carry out such an exercise? कौन कौन से एजेंसी के पास ये पावर है दोस्तों इस तरह सीज्ड ड्रग्स को डिस्ट्रॉय करने का? देखिए, every law enforcement agency competent to seize drugs is authorised to destroy them after taking prior permission of the area magistrate. तो जितने लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है जिनके पास ड्रग्स को सीज करने का पावर है, उनके पास उन ड्रग्स को डिस्ट्रॉय करने का भी पावर है दोस्तों, पर उससे पहले एरिया मजिस्ट्रेट का परमिशन लेना पड़ेगा। अब आप पूछोगे कौन-कौन से लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के पास ये पावर है बेसिकली ड्रग्स सीज करने का? These include state police forces, Central Bureau of Investigation and the Narcotics Control Bureau. तो पूरा प्रोसीजर एक बार समझ लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी को लोकल कोर्ट से परमिशन लेना पड़ेगा to dispose of the seized narcotic substances. इसके बाद इन सब्सटेंसेस को एक डेसिग्नेटेड प्लेस में लेके जाएगा under a strict vigil. Presiding officer जो रहेंगे उन्हें सबसे पहले इन्वेंट्री को टैली करना है। बेसिकली जो इन्वेंट्री बनाया होगा ना वो पूरे जलाने के लिए लेके आया है या नहीं, ये पूरा एक बार टैली करते हैं, ठीक है। And the entire process is videographed and photographed. This is very important. पूरे प्रोसेस को वीडियोग्राफ करना है, फोटोग्राफ भी करना है। इसके बाद एक एक करके पैकेट्स और गन्नी बैग्स ऑफ सब्सटेंस को इंसिनरेटर में डाल दिया जाएगा, जहां पे वो जला दिया जाएगा। रूल्स के हिसाब से committee members cannot leave the place until the seized drugs have been completely destroyed. जब तक पूरे जो ड्रग्स है कंप्लीटली डिस्ट्रॉय नहीं होता तब तक सारे कमिटी मेंबर्स को प्रेजेंट रहना है। नाउ इस तरह ड्रग्स को क्यों डिस्ट्रॉय किया जाता है? सिंपल रीजन है दोस्तों, their vulnerability to theft, substitution, constraints of proper storage space etcetera. एक तो देखिए, ड्रग्स को सीज करने के बाद उसे प्रॉपर तरीके से स्टोर करके रखने के लिए स्पेस अवेलेबल नहीं है। वैसे इसे स्टोर करके कुछ फायदा भी नहीं है, ऊपर से चोरी होने का भी तो चांसेस है। चोरी होने से फिर से ये मार्केट में पहुंच जाएगा, फिर जो बेसिक पर्पस है वो फुलफिल नहीं होगा। वैसे हमारे देश में कई सारे केसेस रिपोर्ट हुआ है, पुलिस ड्रग्स सीज करके स्टोर करने के बाद उधर से चोरी होने, जैसे कि अभी Mathura Police ने जो बोला है 500 किलो से ज्यादा ड्रग्स जो है चूहों ने खा लिया करके। अब ये भी इतना कन्विंसेबल एक रिपोर्ट नहीं है, हो सकता है ये भी किसी ने चोरी किया हो। वैसे और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है दोस्तों, आपको ये चीज पता होगा कि ड्रग्स का कुछ पॉजिटिव यूज भी है मेडिसिनल पर्पसेस के लिए, जैसे कि पेन किलर्स, सेडेटिव्स, ये सब बनाने के लिए। एनडीपीएस एक्ट के अंदर ऐसे प्रोविजंस है कि इस तरह जो ड्रग्स को सीज किया जाता है ना, उसे मेडिसिनल पर्पसेस के लिए यूज करने के लिए, पर because of the fear of misuse this option is generally kept aside. Misuse होने का डर से इस ऑप्शन को यूज नहीं करते हैं, सीधा सीधा डिस्ट्रॉय कर लेते हैं।
Now NDPS act के अंडर कोई भी नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रोपिक सब्सटेंस को प्रोड्यूस करना, मैन्युफैक्चर करना, कल्टीवेट करना, प्रोसेस करना, सेल करना, परचेस करना, ट्रांसपोर्ट करना, स्टोर करना और कंज्यूम करना एक पनिशेबल ऑफेंस है या फिर इलीगल है। वैसे 70 से ज्यादा सब्सटेंसेस को एनडीपीएस एक्ट के अंडर इंडिया में बैन किया हुआ है। कुछ इंपॉर्टेंट ड्रग्स है जैसे कि cannabis, cocaine, heroin, methamphetamine, LSD, opium, MDMA, DMT etcetera. तो दोस्तों दैट्स इट। अब एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता देता हूं, Indian laws which are related to drugs and poisons. तो इतने सारे एक्ट है दोस्तों जो पॉइजन्स एंड ड्रग्स से रिलेटेड है हमारे देश में। The poison act 1919, drugs act 1940, drugs and cosmetics act 1940, drugs and cosmetics rules 1945, pharmacy act 1948, drugs control act 1950, drugs and magic remedies act 1954, NDPS act 1985, Indian Penal Code 1860, Criminal Procedure Code 1973, Indian Evidence Act 1872। तो इन सारे एक्ट्स या रूल्स में ड्रग्स एंड पॉइजन से रिलेटेड कई सारे प्रोविजंस अवेलेबल है। फाइनली नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के बारे में भी कुछ बेसिक डिटेल्स में बता देता हूं दोस्तों। 1986 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कॉन्स्टिट्यूट किया था NCB under the narcotic drugs and psychotropic substances act 1985। तो बेसिकली एनसीबी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है under the ministry of home affairs. The national policy on narcotic drugs and psychotropic substances is based on Article 47 of the Indian Constitution. Article 47 is one of the directive principles of state policy, जिसमें यह लिखा है दोस्तों, It directs the state to endeavor to bring about prohibition of the consumption, except for medicinal purposes, of intoxicating drugs injurious to health. तो मेडिसिनल पर्पसेस को छोड़ के ड्रग्स का कंजप्शन प्रोहिबिट करने के लिए बोला हुआ है दोस्तों आर्टिकल 47 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में। ड्रग अब्यूज कंट्रोल जो है सेंट्रल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों दैट्स इट। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching. Bye bye, have a nice day.